हेलो गाईज प्रतिक हीर तो आज हम कैली प्रो या कैलिफोर्निया प्रो शो के रिजल्ट्स के बारे में बात करेंगे हम हर बार नुई यॉर्क प्रो को कर्टिसाइज करते हैं उनकी लाइटिंग के कारण पर कैलिफोर्निया प्रो के लाइटिंग उससे भी खराब थी और जो कांटेस्ट से फोटो निकल कराए है वो तो उससे भी बेकार है पर अब हम क्या कर सकते हैं 2020 कैलिफोर्निया प्रो के विनर बने एंटोनियो वेलेंट सेकेंड पर रहे मैक्स चाल्स इन दोनों के बीच में टॉप प्लेस के लिए बैटल हुआ काफी करीबी मुकाबला था अपर बोडी में मैक्स चाल्स डॉमिनेट कर रहे थे पर लोवर बोडी में एंटोनियो वेलें शायद बॉडी बिल्डर जब स्टेज पर होता है स्टेज पर पोजिंग कर रहा होता है तो वो कितनी हेवी ब्रीधिंग करते हैं तो मास्क के साथ यह केसे मैनेज करेंगे पर बहुत लोग ने मैनेज कर लिया पर आप देख सकते हो इन्होंने तो मास्क अपने नाक पर नहीं मुझ पर पहना है फिर इसका फाइदा क्या हुआ खेर फर्स्ट पर रहे एंटोनियो वेलेंट इनकी फिजिक मुझे अच्छी लगी खास करके उनके लेग्स, लेग्स के अंदर अच्छा खासा साइज था, लेग्स में कर्ट्स और कंडिशनिंग बहुत बढ़िया लग रही थी, पर ओवराल अपर बॉड़ी थोड़ी फ्लैट लग रही थी, बाइसेप ट्रैसेप में साइज कम था, दूसरे नमबर पर रहे मैक्स चाल्स की फिजीक सेम टू सेम थी, कुछ खास बदलाव नहीं थे, उनका मिर सेक्षन और स्ट्राइटेड चेस्ट ये उनके डॉमिनेंट बाड़ी पार्ट थे, ओराल उनकी कंडिशनिंग काफी अच्छी थी, पर लोवर बाड़ी में एंटोनियों से मात खा गए, थर्ड पर रहे ये एक सर्प्राइस पैकेज थे, क्योंकि उन्होंने पैट्रिक मोर को पच्छड दिया, इस फोटो में आप देख सकते हो, एंके लेक्स का स्वीप या पूरा का पूरा लेक्स का एरिया, काफी इंप्रेसिव था, बाड़ी पर डेंस मसल मास था, चोथे नमबर पर रहे प करना, पाचवे नमबर पर रहे एडी ब्रैकामोंट्स, छटे नमबर पर रहे मौमत शबान, सातवे नमबर पर रहे जो सीमन, आटवे नमबर पर रहे हसन मुस्तफा, जिनको पिछले शोव में सभी विनर मन रहे थे, पर हसन पिछले शोव के बाद हॉस्पिटलाइज हो ग इंस्टाग्राम पर शेयर करना इंस्टाग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में है थैंक यू